Hello friends, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और जैसा कि आज 6 तारीख है यानी 6 फरवरी, और शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा 68,500 के आवेदन की जो तिथि है वो कल समाप्त हो गई है। जी हाँ, तो अब तक कुल 1.82 लाख यानी 1,82,000 छात्रों ने अभी तक पंजीकरण किया है। जी हाँ, लेकिन ये एक एग्जैक्ट संख्या नहीं है। जी हाँ, यहाँ पर इतने रजिस्ट्रेशन हुए हैं 1,82,000 प्राथमिक शिक्षक भर्तियों में, लेकिन इनमें से अभी तमाम शुल्क नहीं जमा कर पाए हैं। शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख है 9 फरवरी। इसमें 9 फरवरी तक आप जो है शुल्क जमा कर सकते हैं 7 तक, और कंप्लीट सबमिट फॉर्म आप 9 तक जमा कर सकते हैं। जी हाँ, अनुमानित संख्या अब ये तो कंफर्म होगा 9 फरवरी के बाद कि टोटल कितने आवेदन हुए हैं। जी हाँ, 68,500 की शिक्षक भर्ती में फ़िलहाल 1,82,000 रजिस्ट्रेशन हुए हैं। अभी फीस ज़्यादा लोगों ने सबमिट नहीं की है क्योंकि एक एक लोग ने 3-3 बार रजिस्ट्रेशन कर लिया है, इसलिए ये रजिस्ट्रेशन संख्या इतनी ज़्यादा है। लेकिन आपको कंप्लीट जो इसकी संख्या है वो हम बताएंगे 9 फरवरी के बाद कि कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं, तो मेरिट कहाँ तक बनने के आसार हैं और लगभग कितना कंपटीशन इसमें होगा। जी हाँ, तो 9 फरवरी तक का इंतज़ार कर लीजिए। और अभी वैसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन नहीं आएंगे, फिर भी 70-80 हज़ार लोगों ने लगभग जो है फ़ीस सबमिट कर दी है अभी तक। और ये संख्या ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 1.5 लाख के बीच रहेगी आवेदकों की संख्या। जी हाँ, जिसमें से 68,500 पद है, यानी एक सीट पर ज़्यादा से ज़्यादा 2 छात्र, यही कंपटीशन रहेगा। एक सीट पर 2 छात्रों में कंपटीशन रहेगा। तो ये कोई ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, बहुत आसानी है, बहुत राहत के साथ आपका चयन होगा अगर ये भर्ती क्लियरली होती है तो। इनमें आवेदकों को जो ज़रा भी टैलेंटेड है, और सबसे बड़ी बात है जो 45% का क्वालिफाइंग एरिया है। जी हाँ, आपको जो 45 और 40% लाना है वो बहुत ज़रूरी है। अगर ये क्राइटेरिया आप पार कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप मेरिट में अपने आप को समझिए, क्योंकि बहुत कम आवेदन हैं, ज़्यादा कंपटीशन नहीं है। तो चलिए, अब आपके पास एक महीने का समय बचा है, तो मैं आपको बता देता हूं कि आप तैयारी कैसे कर सकते हैं।
यहाँ पर स्क्रीन में मैं आपको अपना नंबर दे रहा हूँ व्हाट्सएप का, आप हमसे कुछ ज़रूरी नोट्स पा सकते हैं। हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है 9452267492, और इस पर आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करें। आपको 500 रुपये की फ़ीस में सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा का पूरा लगभग मटेरियल नोट्स जो भी है, जो आपको एक महीने के अंदर पढ़ना चाहिए, ज़रूरी चीज़ें, वो सेंड कर दिया जाएगा PDF file में। तो आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करें और कंप्लीट तैयारी करें। और 9 तारीख को हमारा एक वीडियो आएगा जिसमें हम आपको बताएंगे एग्जैक्टली संख्या कि कुल कितने लोगों ने पंजीकरण किया, कितने रजिस्ट्रेशन किए, सारी प्रमुख बातें हम उसमें चर्चा करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।